हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस Soframycin Skin Cream के बारे में। तो आप इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि ये जो Soframycin Skin Cream है ये कौन से ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है, इसकी एमआरपी क्या है, इसके अंदर कौन कौन से मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है इसके बारे में, और फिर जानेंगे इसके यूज और बेनिफिट्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये जो Soframycin Skin Cream है ये सनोफी की बनाई हुई बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है और इसके अंदर के मॉलिक्यूल की बात करें तो इसके अंदर एक ही प्रकार के मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है जो है फ्रामाइसिटिन, जो कि वन परसेंट इसके अंदर इस्तेमाल किया गया है। और इसके प्राइस की बात करें तो इसके प्राइस फोर्टी वन रुपीज है, जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। और ये जो है ये थर्टी ग्राम के पैक में आती है, इसकी इससे बड़ी पैक भी आती है। तो फ्रेंड्स, ये जो Soframycin Skin Cream है ये बहुत ही बढ़िया क्रीम है। तो फ्रेंड्स, ये जो Soframycin Skin Cream है ये बहुत ही बढ़िया क्रीम है। ये बहुत सारी बीमारियों में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि अगर आप कहीं पर जल गए हैं, चाहे वो आग हो या फिर तेल हो, किसी से भी जल गए हैं तो वहां पे ये बहुत ही जल्द रिलीफ दिलाती है। या फिर आप किसी भी प्रकार से कट गए हों या फिर छिल गए हों, या फिर बहुत सारे लोग एक्सीडेंटल केस में छिल जाते हैं, स्किन छिल जाती है, तो वहां पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको फोड़े फुंसी या फिर जख्म की समस्या होती है तो वहां पर भी आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका इस्तेमाल सर्जरी वाले केस में भी किया जाता है। अगर आपको किसी प्रकार की सर्जरी हुई है तो वहां पे जख्म को सुखाने के लिए इस क्रीम का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं कि इसके अंदर किस प्रकार की ट्यूब होती है। तो यहाँ पे आपको मैं दिखा देना चाहता हूँ कि किस प्रकार की ट्यूब होती है। तो यहाँ पे टीन की ट्यूब है और वो इस प्रकार की होती है और ये बहुत ही बढ़िया ट्यूब है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इस प्रकार की कोई भी समस्या होती है, अगर आप जल गए हैं या फिर कट गए हैं, या फिर अगर आपको फोड़े फुंसी की समस्या होती है, या फिर आपको किसी प्रकार की सर्जरी हुई है, तो वहां पे अगर आप इस क्रीम का इस्तेमाल करते हैं तो ये बहुत ही जल्द उसको ठीक करती है, रिपेयर करती है। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इसका इस्तेमाल कितने टाइम करना चाहिए। तो आप एक चीज का ध्यान जरूर रखें कि जब भी आप इस क्रीम का इस्तेमाल करते हैं, जहां पर भी आप इस क्रीम को अप्लाई करते हैं तो वहां पे सबसे पहले साफ सफाई जरूर कर लें। अगर आप फोड़े फुंसी जख्म या फिर सर्जरी वाली केस में इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो वहां पे आप सेवलोन लिक्विड या फिर बीटाडीन लिक्विड या फिर डेटोल लिक्विड से पहले साफ कर लें, फिर आप इस Soframycin Skin Cream का इस्तेमाल करें तो वहां पे ये बहुत ही जल्द रिलीफ पहुंचाती है। तो फ्रेंड्स, ये था Soframycin Skin Cream के बारे में एक छोटी सी जानकारी। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक जरूर करें ताकि मैं और भी इस प्रकार की वीडियो बना सकूं। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। इस वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।